राजधानी पटना में बीते रविवार को पांच यादवों को गोली मार दी गई। यह पूरा वाकया पुलिस के सामने हुआ, जैसा कि पीड़ित परिवार के परिजनों ने आरोप लगाया है। अब इस पूरे मामले में पुलिस काफी एक्टिव नजर आ रही है। अब तक सात अभियुक्तों की गिरफ्तारी कर चुकी है। दरअसल आपको बता दें कि बिहार के राजधानी पटना के जेठुली इलाके में नदी थाना क्षेत्र में रविवार को हुए पार्किंग के विवाद में खूनी रूप ले लिया है। बताया जा रहा है कि इस दौरान 50 राउंड गोलियां चली, जिसमें अब तक तीन लोगों की मौत हो चुकी है। पांच लोगों को गोली लगी, तीन की मौत हो गई, दो की हालत अभी भी गंभीर बताई जा रही है। इस घटना में 24 साल के गौतम कुमार, रोशन कुमार के अलावा मुनारिका राय की मौत हो गई। बाकी घायलों का इलाज पटना के अस्पताल में चल रहा है। इस मामले में अब तक सात लोगों को गिरफ्तार किया गया है। बिहार के एडीजी ने कहा कि स्थिति नियंत्रण में है। बिहार पुलिस लगातार वहां पे कैंप कर रही है, निरंतर निगरानी जारी है। वर्तमान स्थिति नियंत्रण में बताई जा रही है। लेकिन जो तस्वीर वहां से निकली, बिहार सरकार सुशासन पे कई सवाल खड़े कर दिए। क्योंकि भीड़ जो है वो उग्र हो गई, कई घरों को आग के हवाले कर दिया गया, पुलिस पर ईंटें पत्थर चले, पत्रकार को पीटा गया, कैमरा तोड़ा गया। भीड़ बेकाबू हो चुकी थी। परिजनों ने आरोप लगाया कि जो पुलिस थी 112 की गाड़ी खड़ी थी और उसके सामने दबंगों ने पांच यादवों को गोली मारी, यानी कि पांच व्यक्ति को गोली मारी। जाति का नाम इसलिए आ रहा है क्योंकि इसको लेकर राजनीति भी शुरू हो गई है। बीजेपी नेता प्रतिपक्ष विधान परिषद के सम्राट चौधरी ने कहा कि लालू प्रसाद यादव के वापसी के साथ ही बिहार में जंगल राज आ गया है। कटिहार की घटना को ले लीजिए या फिर उसके बाद छपरा की घटना को ले लीजिए या अब पटना की बात कर लीजिए, लगातार जिस प्रकार से जातीय हिंसा हो रहा है, एक जाति दूसरी जाति के बीच की दूरियां बढ़ती जा रही है। कई बार तो एक समाज के लोग आपस में भिड़ जा रहे हैं, जैसा कि पटना में हुआ है। हालांकि कानून के नज़र में अपराधी की कोई जाति नहीं होती है और हम भी लगातार यह कहते रहे हैं कि अपराधी की कोई जाति नहीं होती है। अपराधी अपराधी होता है, चाहे कोई भी हो। छपरा कांड में भी पुलिस लेट से ही सही एक्टिव नजर आई। हालांकि मुख्य आरोपी की गिरफ्तारी अब तक नहीं हुई है, लेकिन पटना गोलीकांड मामले में पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए अब तक सात आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। चूंकि विवाद एक मामूली पार्किंग को लेकर शुरू हुआ था, जिसके बाद पांच लोगों को गोली मार दी गई दबंगों द्वारा। चूंकि दबंगों पर आरोप लगा कि वो अवैध कब्जा करके जो है वो अपना कारोबार चलाता है और जो भी उसके खिलाफ आवाज उठाता है उसके साथ इसी तरीके से पेश आता है। कई राजनीतिक दलों से संबंध भी बताए जा रहे हैं, लेकिन पुलिस बड़ी कार्रवाई की है। पुलिस नियंत्रण में करने के लिए हर संभव प्रयास कर रही है। बड़ी संख्या में पुलिस बल की तैनाती अभी भी है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि पुलिस जो है वो काफ़ी एक्टिव नजर आ रही है। जेठुली गांव में हुई गोलीबारी मामले में सात अभियुक्तों की गिरफ्तारी किया गया है। पटना पुलिस ने इस बात की जानकारी सोशल मीडिया पर दी है। पांच व्यक्ति की गोली मार दी गई, जिसमें तीन की मौत हो गई, दो अभी भी पटना के एक अस्पताल में इलाजरत है, जिंदगी और मौत के बीच जूझ रहे हैं। स्थिति तनावपूर्ण बताई जा रही है।